Hello guys and welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ M P five versus Bizon दोनों गन का फुल कंपैरिजन। तो गाइस वीडियो काफ़ी कमाल की होने वाली है और रिजल्ट काफ़ी शॉकिंग होने वाला है, मतलब आप सोच भी नहीं सकते ऐसा होने वाला है, ठीक है। और जो न्यू गन है इसके बारे में ज़्यादा तो पता नहीं है आपको भी, ठीक है गाइस। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, हर एक चीज़ डिटेल में बताऊँगा, हर एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन करूँगा डिटेल में। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई हमेशा की तरह सबसे पहले हम डैमेज कंपैरिजन करेंगे, लेकिन उसके पहले आप मुझे कमेंट करो और ये बताओ कि आपको क्या लगता है कौन सी गन जीतने वाली है, एम पी फाइव या फिर बाइजन। आपको इस कमेंट सोच समझ के करना है क्योंकि दोनों ही गन काफ़ी तगड़ी है, ठीक है। तो जल्दी से आकर कमेंट करो, जिसका सही होगा उसका मैं पिन कर दूंगा, लेकिन चीटिंग मत करना, ओके। सबसे पहले चलो हम डैमेज स्टार्ट करते हैं चेक करना। तो बाइजन का 159 का हेड पे आ रहा है और बॉडी पे 29 का आ रहा है। लिम्स में गाइस देख सकते हो तो 21 का डैमेज आ रहा है। वही एम पी फाइव का गाइस 126 का आ रहा है और बॉडी पे वो 23 और लिम्स पे आ रहा है 17। सो गाइस यहाँ पे जैसा कि आपने देखा कि यार बाइजन जो है वो डैमेज में एम पी फाइव से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मतलब काफ़ी मस्त डैमेज है इसका, इसलिए गाइस विनर है यहाँ पे बाइजन। सो गाइस अब जो अगला कंपैरिजन होने वाला है वो है एक्यूरेसी कंपैरिजन, जिसका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है। मुझे भी लगा नहीं था ऐसा रिजल्ट आएगा इसका, तो चलो देख लेते हैं क्या आता है। सो गाइस हेड पे सेट कर लिया मैंने यहाँ पे और सारी की सारी बुलेट्स को लगातार फायर करते रहो यहाँ पे मैं, और देखते हैं कि कितना ज़्यादा एक्यूरेट है। तो यहाँ पे देख सकते हो थर्टी में से दस गोलियाँ कंपेयर हुई है, मतलब तीस में से दस। और एम पी फाइव में देख लेते हैं कितना हो रहा है, ओके। तो मुझे लग रहा है एम पी फाइव की एक्यूरेसी बेटर ही है, देख सकते हो यहाँ पे तेरह गोलियाँ कनेक्ट हुई तीस में से, ओके। तो गाइस मतलब कि तीन बुलेट्स में ये लीड पे है, okay. M P five accuracy में काफ़ी अच्छी है, मतलब कि कह सकते हैं। तो यहाँ पे विनर है एक्यूरेसी में एम पी फाइव, मतलब होना ही था यार, बाइजन काफ़ी अनएक्यूरेट गन है, ओके। सो इस थर्ड है हमारा मैगजीन कंपेरिजन। तो गाइस दोनों में बिल्कुल ही सेम मैगजीन है एम पी फाइव और इसमें, ओके। तो ये वाला राउंड तो बिल्कुल यार जाहिर सी बात है टाई होता है, ओके। अब गाइस हम दोनों गन का रेंज कंपैरिजन करने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, थोड़ा ध्यान से देखना। अब यहाँ पे देखो मैंने बाइजन स्विच किया है तो पीछे वाला बोर्ड येलो हो गया है, ओके। अब एम पी फाइव स्विच किया मैंने, एम पी फाइव से ये बोर्ड ग्रीन हो रहा है, यानी एम पी फाइव की रेंज है वो बाइजन से ज़्यादा अच्छी है, ऐसा आप कह सकते हो, ओके। सिंपल सी बात देख सकते हो यहाँ पे गाइस, अगर मान लो बाइजन की रेंज ज़्यादा भी हो, ठीक है, फिर भी गाइस इसकी एक्यूरेसी इतनी ख़राब है कि लॉन्ग रेंज में एक भी गोलियाँ कनेक्ट नहीं हो पाएगी, तो यार ऐसी रेंज का मतलब नहीं है। इसलिए गाइस विनर कौन है यहाँ पे सीधे सीधे बता देता हूँ आपको, रेंज का जो हमारा विनर है वो है एम पी फाइव। तो यार इसके लिए फटाक से एक लाइक कर दो। अब हम बढ़ने वाले हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, okay, rate of fire, okay. तो इस रेट ऑफ फायर देख सकते हो यार बिल्कुल भी डिफरेंस मुझे बिल्कुल एक परसेंट भी डिफरेंस नहीं दिखा मुझे रेट ऑफ फायर में, और ये मैंने एक बार नहीं यार पाँच छः बार ट्राई किया, बिल्कुल मुझे डिफरेंस नहीं दिखा। तो आपको क्या लगता है रेट ऑफ फायर में कौन अच्छा है यार? मुझे तो दोनों बराबर लगे, इसलिए यहाँ पे ये टाई होते हैं। सो गाइस हम दोनों गन का रीलोड स्पीड देख लेते हैं किसका ज़्यादा बेटर है। तो गाइस जब मैं यहाँ पे चेक कर रहा था दोनों गन का रीलोड स्पीड, तो गाइस काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था, क्योंकि गाइस दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन फिर भी जब मैंने ध्यान से देखा तो मुझे पता चला कि एम पी फाइव का रीलोड स्पीड बाइजन से बेटर है। तो यहाँ पे विनर है हमारा रीलोड स्पीड में एम पी फाइव।
सो गाइस यहाँ पे मैंने सारे के सारे पॉइंट्स कवर कर दिए हैं यार। अब हम बढ़ते हैं फाइनल रिजल्ट की तरफ कि कौन है फाइनल विनर, MP5 या फिर बाइजन। लेकिन उसके पहले फटाक से कमेंट करो और मुझे बताओ कि आपको क्या लगता है कौन है विनर। ओके, जल्दी से मुझे कमेंट कर दो, जिसका कमेंट सही होगा उसको मैं पिन कर दूंगा। ओके, और रीज़न भी लिखना क्यों आपको बाइजन अच्छी लगती है, फिर MP5 आपको क्यों अच्छी लगती है। ओके, फटाफट कमेंट करो गाइस। ओके सो गाइस यहाँ पे हमारी जो फाइनल विनर है वो है MP5। अब गाइस MP5 winner क्यों है और बाइजन क्यों ये राउंड हार गया है, हर एक चीज़ आपको मैं डिटेल में बताऊंगा, तो थोड़ा ध्यान से सुनना है। तो चलो गाइस बात कर लेते हैं MP5 winner क्यों है। तो गाइस सिंपल सी बात है, MP5 मेरी फेवरेट गन है, इसलिए मैंने उसको जितवा दिया।
जिनको ये जोक नहीं समझा ना, जाके पोगो देखो तुम लोग। हाँ।
नहीं यार गाइस मजाक कर रहा था यार, थोड़ा ध्यान से समझो।
<laughs>
अब मैं अब मैं, मैं मतलब सीरियस समझा रहा हूँ। ओके, ध्यान से सुनो। ओके सो गाइस सबसे पहले हम बात करेंगे डैमेज का। तो गाइस डैमेज में आपने देखा कि नो डाउट यार हमारा जो बाइजन है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब गाइस दूसरी बात है एक्यूरेसी। गाइस एक्यूरेसी में अगर हम बात करें तो बाइजन की एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा ख़राब लगी मुझे, क्योंकि गाइस इसकी गोलियाँ काफ़ी ज़्यादा रिकॉइल हो रही है, समझ रहे हो। जब मैंने इसको यूज़ किया तो गाइस यार जब एनिमी को मार रहा हूँ मैं, मतलब शॉर्ट रेंज में काफ़ी अच्छी बात है, हाँ यूज़ कर सकते हैं, ये नहीं बोल रहा हूँ कोई गन ख़राब ही अच्छी है, दोनों ही गन काफ़ी अच्छी है गाइस, यूज़ कर सकते हो जिसका यूज़ कर रहे हैं। लेकिन कुछ कुछ कंडीशंस होती है आपको कब किसको यूज़ करना चाहिए। ओके, तो इस शॉर्ट रेंज में अगर आप यूज़ करो बिल्कुल ही चिपक के, तो गाइस नो डाउट आप दबा के रख दो इसकी गोलियों को, काफ़ी तगड़ा डैमेज पड़ेगा बाइजन से और एनिमी किल हो जाएगा। लेकिन जैसे ही थोड़ा मिड रेंज में आओगे तो बाइजन की गोलियां काफ़ी रिकॉइल होने लगती है और एनिमी के एक गोली लेफ्ट से जाती है, दूसरी गोली राइट से जाती है, मतलब एनिमी खड़ा रहेगा, इमोट दिखाएगा, लेकिन उसको एक भी गोलियाँ कनेक्ट नहीं होगी। सो ये समझ रहे हो यार, मतलब एक्यूरेसी में काफ़ी ख़राब है बाइजन यार, इसका मेन वीक पॉइंट एक्यूरेसी है बाइजन का। अब दूसरी बात है रेंज। अब गाइस रेंज में भी जैसा कि आपने देखा बाइजन थोड़ा कम था, तो सारे पॉइंट आपने देख लिए होंगे यार, इसलिए यार बाइजन थोड़ा वीक है MP5, समझ रहे हो। MP5 डैमेज में थोड़ी कम है, लेकिन बाकी सारे पॉइंट्स में MP5 आगे है, इसलिए गाइस यहाँ पे फाइनल विनर है MP5। I hope समझ गए होगे यार। तो बस यार आज की वीडियो यहीं पे खत्म होती है यार। प्लीज़ मुझे कमेंट कर दो कि नेक्स्ट कंपैरिजन किस गन का करूँ, जल्दी से प्लीज़ कमेंट कर देना, सबसे ज़रूरी कमेंट मुझे यही लग रहा है अभी के लिए, प्लीज़ कमेंट कर देना। ओके, और गाइस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना। मतलब यार 70% बंदों ने सब्सक्राइब नहीं रखा है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, ऐसा मत किया करो यार। तो मैं आपको मिलता हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, Jay hind.
We rise up from the dust and claim our throne.